अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Nafisa, Food Angel Nafisa में आपका स्वागत है। तो आज मैंने बनाए थे Beans aur Aloo ki Sabji. ये बहुत अच्छी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर हाफ़ के जी Beans ली है, दो आलू लिए हैं बारीक कटे हुए, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, दो टमाटर लिए हैं, दो प्याज लिए कटे हुए, लाल मिर्च ली है, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर। चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। अब हमने यहाँ पर एक पैन ले लिया, उसमें हम तेल डालेंगे। उसके साथ हम डाल लेंगे हमारी प्याज और टमाटर। अब हम हम इसमें Beans डाल देंगे और इसे भी अच्छे से थोड़ा भून लेंगे इसके साथ। अब हमारा Beans अच्छे से भून चुका है। अब इसमें आलू ऐड कर देंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारी जो Beans आलू है अच्छी तरह से पक जाए। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। अब इसे हम ढककर बीस मिनट के लिए पका देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी सी हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर ये सब्ज़ी मेरी आपको अच्छी लगे, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।